Hey everyone, welcome back to another video of life science zoology. इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं B.sc फर्स्ट ईयर का पेपर थर्ड यूनिट सेकंड चल रही थी हमारी, ठीक है। इस वीडियो में हम पढ़ने वाले हैं mitochondria का स्ट्रक्चर एंड उसका फंक्शन क्या-क्या होता है, ठीक है। तो ये पार्ट सेकंड है, ठीक है, mitochondria का पार्ट सेकंड। तो स्टार्ट करते हैं वीडियो को। Mitochondria के स्ट्रक्चर में नेक्स्ट हम पढ़ने वाले हैं मैट्रिक्स के बारे में, ठीक है। मैट्रिक्स क्या है, डायग्राम से हम समझते हैं। ये mitochondria प्रेजेंट है, mitochondria के अंदर मैट्रिक्स प्रेजेंट रहता है। मैट्रिक्स में ही जो mitochondria है उसका डीएनए भी प्रेजेंट है, ठीक है। और भी बहुत सारी चीज़ें प्रेजेंट होती है mitochondria के मैट्रिक्स के अंदर, वो हम देखेंगे। All enzyme of the Krebs cycle, ठीक है। क्रेब्स साइकिल में जितने भी एंजाइम चाहिए होते हैं, जितने भी एंजाइम्स की रिक्वायरमेंट होती है, वो सारे के सारे एंजाइम कहाँ प्रेजेंट होते हैं, मैट्रिक्स में प्रेजेंट होते हैं, mitochondria के मैट्रिक्स में प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। इट मीन्स जो क्रेब्स साइकिल है वो कहाँ होगी, मैट्रिक्स के अंदर होगी, क्योंकि सारे के सारे एंजाइम कहाँ प्रेजेंट है, मैट्रिक्स के अंदर प्रेजेंट है, ठीक है। क्रेब्स साइकिल बेसिकली होती क्या है, जितने भी एरोबिक ऑर्गेनिज्म होते हैं वो क्रेब्स साइकिल परफॉर्म करते हैं। बेसिकली इसको सिट्रिक एसिड साइकिल भी बोला जाता है, ठीक है। इसमें बेसिकली एनर्जी का प्रोडक्शन होता है, टू मॉलिक्यूल ऑफ ATP यहाँ पे फॉर्म होता है, ठीक है, जिसको हम बाद में डिटेल में देखेंगे। एक्सेप्ट वन एंजाइम जो कि सक्सिनिक डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम है, इसे छोड़ करके जितने भी एंजाइम हैं वो मैट्रिक्स में प्रेजेंट रहते हैं। सक्सिनिक डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम जो है वो mitochondria की इनर मेम्ब्रेन में अटैच रहता है, ठीक है। ये जो इनर मेम्ब्रेन है इस पे अटैच रहता है सक्सिनिक डिहाइड्रोजिनेज एंजाइम, बाकी सारे के सारे एंजाइम मैट्रिक्स के अंदर प्रेजेंट रहते हैं, ठीक है। Succinic dehydrogenase enzyme of the Krebs cycle attach to the inner membrane of the mitochondria. Mitochondria की इनर मेम्ब्रेन में प्रेजेंट रहता है, बाकी सारे मैट्रिक्स में प्रेजेंट रहते हैं। नेक्स्ट हम देखते हैं डीएनए के बारे में। हमें पता है कि जो mitochondria है उसका अपना डीएनए होता है। कैसा डीएनए है, सर्कुलर डीएनए होता है, लीनियर नहीं होता, ठीक है। और इसकी कितनी कॉपीज प्रेजेंट है, टू टू टेन कॉपीज जो है डीएनए की प्रेजेंट रहती है mitochondria के अंदर, ठीक है। नेक्स्ट डीएनए की क्या प्रॉपर्टी होती है, ये रेप्लिकेशन शो करता है। तो अगर डीएनए प्रेजेंट है मतलब वो रेप्लिकेशन होगा वहाँ पे, तो mitochondria has power to replicate, ठीक है। Mitochondria has power of replication basically, ठीक है। We can see that each mitochondria arise from pre existing mitochondria, जो कि, अ, किसकी प्रॉपर्टी होती है, सेल की प्रॉपर्टी होती है कि जो सेल होता है वो प्री एग्जिस्टिंग सेल से अराइज होता है। लेकिन जो mitochondria है उसके अंदर खुद का अपना डीएनए है, इट मीन्स ये प्रॉपर्टी किसके अंदर है, mitochondria के अंदर भी है। नेक्स्ट प्रॉपर्टी क्या है, जो mitochondria है इसके अंदर राइबोसोम भी प्रेजेंट रहता है, ठीक है। अपना खुद का डीएनए और राइबोसोम भी इसमें प्रेजेंट होता है। राइबोसोम का क्या फंक्शन होता है, वो प्रोटीन सिंथेसाइज करता है।
कौन सा टाइप का राइबोसोम है? सेवेंटी एस राइबोसोम प्रेजेंट है। Mitochondria can synthesize its own protein, ठीक है, जो कि, अ, प्रो, अ, मतलब राइबोसोम अगर प्रेजेंट है तो वहाँ पे प्रोटीन भी जो mitochondria है वो सिंथेसाइज कर सकता है। तो बेसिकली जो mitochondria है उसके पास दो प्रॉपर्टी है, एक तो ये रेप्लिकेशन शो करता है, दूसरा प्रोटीन सिंथेसाइज भी कर सकता है, ठीक है। तो ये जो mitochondria है इसको क्या बोला जाता है? सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनेल बोला जाता है, ठीक है, सेमी ऑटोनोमस ऑर्गेनेल बोला जाता है, ठीक है, क्योंकि इसके अंदर कैसा एक तरीके से हम बोल सकते हैं सेल के अंदर ही सेल है। तो इसको बेसिकली, अ, यूकैरियोटिक के अंदर प्रोकैरियोटिक सेल बोला जाता है, क्योंकि इसके जो कैरेक्टर हैं काफ़ी, अ, सारे कैरेक्टर जो है वो प्रोकैरियोटिक सेल से मिलते जुलते हैं, ठीक है। तो ये ओवरऑल हमने देखा कि जो डीएनए है वो प्रेजेंट रहता है mitochondria के अंदर, सर्कुलर डीएनए प्रेजेंट रहता है। इट मीन्स जो mitochondria है वो रेप्लिकेशन शो करेगा, ठीक है। और यहाँ पे राइबोसोम भी प्रेजेंट रहता है mitochondria के अंदर, या it means the mitochondria can synthesize its own protein, ठीक है, प्रोटीन का संश्लेषण करेगा, ठीक है, और इसको सेमी ऑटोनॉमस ऑर्गेनेल भी बोला जाता है, ठीक है। तो ये प्रॉपर्टी जो है वो आप नोट कर सकते हो। नेक्स्ट हम देखते हैं मार्गुलिस, जो कि एक साइंटिस्ट थे, इन्होंने क्या बोला था? He said that mitochondria are prokaryotic cells which lives symbiotically in eukaryotic cell, ठीक है। अभी हमने पढ़ा था कि जो mitochondria है उसके अंदर अपना खुद का डीएनए प्रेजेंट रहता है, यानी कि वो रेप्लिकेशन करता है, ठीक है। और जो mitochondria है वो अराइज करता है प्री एग्जिस्टिंग mitochondria से, ठीक है, जो एक क्या है, एक सेल का करेक्टर होता है, ठीक है। दूसरा इसके अंदर राइबोसोम प्रेजेंट है, इट मीन्स ये प्रोटीन सिंथेसाइज भी करता है, ठीक है। तो बेसिकली जो mitochondria है वो प्रेजेंट रहते हैं यूकैरियोटिक सेल यानी कि प्लांट सेल और एनिमल सेल के अंदर प्रेजेंट रहते हैं। तो साइन इन्होंने क्या बोला था कि जो mitochondria है वो प्रोकैरियोटिक सेल है which live symbiotically in eukaryotic cell, यानी कि जो प्रोकैरियोटिक सेल है mitochondria वो यूकैरियोटिक सेल के अंदर प्रेजेंट रहते हैं। It means mitochondria is cell within the cell, cell के अंदर सेल प्रेजेंट है, ठीक है। नेक्स्ट एक टर्म आती है कॉन्ड्रियोम। कॉन्ड्रियोम क्या होता है? Group of mitochondria in cell, ठीक है। जब ग्रुप प्रेजेंट होता है mitochondria सेल का सेल के अंदर, उसको हम बोलते हैं कॉन्ड्रियोम, ठीक है। तो जो नंबर है mitochondria का वो वेरी करता है, वो वेरी करता है कि जो, अम, सेल है उसका मेटाबॉलिक एक्टिविटी कैसा है, जितना ज़्यादा उसका फंक्शन होगा उतना ज़्यादा नंबर ऑफ mitochondria उसके अंदर प्रेजेंट रहेगा, ठीक है। तो number of mitochondria cell to cell vary करता है, ठीक है। तो group of mitochondria is known as chondriome, ठीक है। नेक्स्ट, अ, जो टर्म आती है वो है कॉन्ड्रियोस्फेयर।
In scurvy disease all mitochondria fuse together, ठीक है। एक डिजीज़ होता है जिसको हम बोलते हैं scurvy disease. Basically vitamin C की कमी से हो, होता है, जब बॉडी के अंदर विटामिन सी की डेफिशिएंसी हो जाती है। इसमें बेसिकली पेशेंट को जो है ब्लीडिंग ऑफ गम्स और वीकनेस, ये कुछ चीज़ें फील होती हैं, ठीक है। तो इसमें क्या होता है, आ, जो कॉन्ड्रोस्फेयर है इसमें क्या होता है, जो mitochondria होता है आपस में फ्यूज़ कर जाते हैं, ठीक है। नेक्स्ट आता है नैश एंड मार्गिट, ये साइंटिस्ट थे, इन दोनों ने क्या किया था, डिस्कवर किया था माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए को, ठीक है। इन्होंने क्या डिस्कवर किया था, माइटोकॉन्ड्रियल जो डीएनए है वो डिस्कवर किया था। तो, तो बेसिकली हमने क्या पढ़ा, जो mitochondria है वो क्या है, एक तरीके का प्रोकैरियोटिक सेल है जो कि यूकैरियोटिक सेल में सिम्बायोटिकली एसोसिएटेड रहता है। Mitochondria is like cell within cell, ठीक है। और ग्रुप ऑफ mitochondria को हम बोलते हैं कॉन्ड्रियोम, ठीक है। कॉन्ड्रोस्फेयर एक अलग टर्म है, जब जो है mitochondria है आपस में फ्यूज़ कर जाते हैं तो उसको हम बोलते हैं कॉन्ड्रियोस्फेयर, ठीक है। माइटोकॉन्ड्रियल डीएनए जो डिस्कवर करने वाले थे वो थे नैश एंड मार्गिट, ठीक है। नेक्स्ट हम पढ़ते हैं कि जो mitochondria है उसके फंक्शन क्या-क्या होते हैं, ठीक है। तो ये आप नोट कर सकते हो। नेक्स्ट हम देखने वाले हैं फंक्शंस ऑफ mitochondria, ठीक है। तो पहला और मेन फंक्शन क्या होता है mitochondria का, इट सिंथेसाइज ATP, ठीक है। ATP का सिंथेसिस कहाँ होता है, mitochondria के अंदर, ठीक है। ATP सिंथेसिस। सेकंड क्या है, important for oxidation of fats. बहुत सारे फैट्स का ऑक्सीडेशन भी कहाँ होता है, mitochondria के अंदर, यानी कि mitochondria है वो रिस्पॉन्सिबल होता है बहुत सारे फैट्स को ऑक्सीडेशन करने के लिए। थर्ड है haem of haemoglobin is synthesize in mitochondria. जो हीम ग्रुप होता है हीमोग्लोबिन का वो कहाँ सिंथेसाइज होता है, mitochondria के अंदर, ठीक है। फोर्थ है certain steroids are also synthesize in mitochondria, ठीक है। कुछ स्टेरॉइड्स जो होते हैं उनका सिंथेसिस भी कहाँ होता है, mitochondria के अंदर, ठीक है। तो ये कुछ फंक्शंस हैं mitochondria के, ठीक है। तो इस वीडियो में हम बेसिकली हमने पढ़ा mitochondria का फंक्शन, उसका स्ट्रक्चर किस तरीके का होता है। ये सेकंड पार्ट था mitochondria का, ठीक है। तो इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video and I will see in the next one.